हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे एसे, जो कि आपके एग्जाम में पाँच मार्क्स के पूछे जाते हैं। तो आज का आपका टॉपिक है The Winter Season, शरद ऋतु, जो कि एक इम्पोर्टेंट टॉपिक है। आपके एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है और इस बार भी आने की ज़्यादा संभावना है। तो The Winter Season की तैयारी अच्छी तरह से कीजिएगा। और मैं एक लाइन इंग्लिश और एक लाइन हिंदी बताऊंगा, चूँकि आपको ज़्यादा प्रॉब्लम ना हो समझने में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक आपका The Winter Season, शरद ऋतु। There are four important seasons in our country. हमारे देश में चार महत्वपूर्ण ऋतुएं हैं। There are four important seasons in our country. हमारे देश में चार महत्वपूर्ण ऋतुएं हैं। The winter season is one of them. शरद ऋतु उनमें एक है। शरद ऋतु उनमें एक है। It is a very pleasant season. यह एक बहुत आनंददायक ऋतु है। This season comes after the rainy season. यह ऋतु वर्षा ऋतु के बाद आती है। This season comes after the rainy season. यह ऋतु वर्षा ऋतु के बाद आती है। In our country the winter season begins in November and ends in February. देखिए, हम लोगों के देश में शरद ऋतु नवंबर में शुरू होता है और फरवरी में समाप्त होता है। In our country the winter season begins in November and ends in February. समझ गए आप? It is not as beautiful as spring. यह उतना सुंदर ऋतु नहीं है जितना कि बसंत। But it has its own charms. लेकिन इसका अपना सौंदर्य है। तो पहला पैराग्राफ आपका क्या कह रहा है, बढ़िया से एक बार फिर से समझते हैं। There are four important seasons in our country. The winter season is one of them. It is a very pleasant season. This season comes after the rainy season. In our country the winter season begins in November and ends in February. It is not as beautiful as spring, but it has its own charms. अब इसका हिंदी एक बार फिर से समझिएगा। हमारे देश में चार महत्वपूर्ण ऋतुएं हैं। शरद ऋतु उनमें एक है। यह एक बहुत आनंददायक ऋतु है। यह ऋतु वर्षा ऋतु के बाद आती है। हम लोगों के देश में शरद ऋतु नवंबर में शुरू होता है और फरवरी में समाप्त होता है। यह उतना सुंदर ऋतु नहीं है जितना कि बसंत, लेकिन इसका अपना सौंदर्य है। But it has its own charms. लेकिन इसका अपना सौंदर्य है। तो ये आपका हो गया फर्स्ट पैराग्राफ।
In our country winter stays for about three months. हम लोगों के देश में शरद लगभग कितने महीने रहता है? तीन महीने। In our country winter stays for about three months. हम लोगों के देश में शरद लगभग तीन महीने रहता है। In this season the whole atmosphere is cold. देखिए, in this season the whole atmosphere is cold. इस ऋतु में समूचा वातावरण ठंडा रहता है। Nights are long and days are short. रातें बड़ी और दिन छोटे होते हैं। Nights are long and days are short. The cold wind blows in the day time and the night is very cold. दिन में ठंडी हवा बहती है और रात बहुत ठंडी रहती है। Nobody can go out at night without warm clothes. कोई भी व्यक्ति रात में बिना गर्म कपड़ा के बाहर नहीं निकल सकता है। The sky generally remains clear but sometimes it rains. देखिए, आकाश सामान्यतः साफ रहता है लेकिन कभी-कभी वर्षा भी होती है। तो ये आपका हो गया दूसरा paragraph. In our country winter stays for about three months. In this season the whole atmosphere is cold, nights are long and days are short. The cold wind blows in the daytime and the night is very cold. Nobody can go out at night without warm clothes. The sky generally remains clear, but sometimes it rains. अब इसका हिंदी बढ़िया से समझिएगा। हम लोगों के देश में शरद लगभग कितने महीने रहता है? तीन महीने रहता है। इस ऋतु में समूचा वातावरण ठंडा रहता है, रातें बड़ी और दिन छोटे होते हैं। दिन में ठंडी हवा बहती है और रात बहुत ठंडी रहती है। कोई भी व्यक्ति रात में बिना गर्म कपड़ा के बाहर नहीं निकल सकता है। आकाश सामान्यतः क्या रहता है? The sky generally remains clear. आकाश सामान्यतः साफ रहता है लेकिन कभी-कभी वर्षा भी होती है। नेक्स्ट पैराग्राफ को समझते हैं। The winter season is very useful for farmers. शरद ऋतु किसानों के लिए बहुत उपयोगी है। In this season farmers harvest their paddy crops. इस ऋतु में किसान अपने धान की फसलों को क्या करते हैं? काटते हैं। They store the grains. They store the grains यानी कि वे अनाजों को एकत्रित करते हैं।
In the beginning of this season, इस ऋतु के प्रारंभ में। तो इसको एक बार फिर से समझते हैं। The winter season is very useful for farmers. In this season farmers harvest their paddy crops, they store the grains in the beginning of this season. शरद ऋतु किसानों के लिए बहुत उपयोगी है। इस ऋतु में किसान अपने धान की फसलों को क्या करते हैं? काटते हैं। वे अनाजों को एकत्रित करते हैं। They store the grains in the beginning of this season, इस ऋतु के प्रारंभ में। The sowing of wheat starts and by the end of the season the crop ripens. देखिए, इस ऋतु के प्रारंभ में गेहूं की बुआई शुरू होती है तथा इस ऋतु के अंत में फसलें पक जाती है। Besides some other crops are also grown in this season. इसके अतिरिक्त कुछ अन्य फसलें भी उपजाए जाते हैं। There are several advantages of this season. इस ऋतु के अनेक लाभ है। It gives us a lot of fruits and vegetables. यह हमें बहुत फल और सब्जियां देती है। It is good for health, जो कि स्वास्थ्य के लिए क्या होता है? अच्छा होता है। We like to walk in the morning. हम लोग सुबह में टहलना क्या करते हैं? पसंद करते हैं। The sunshine becomes pleasant. जो सूर्योदय यानी कि धूप होता है वो बहुत ही सुहावना होता है। We like to sit in the sun. हम लोग धूप में बैठना क्या करते हैं? पसंद करते हैं। फॉर आवर्स, घंटों तक। But this season is very painful for the poor. लेकिन यह ऋतु गरीबों के लिए बहुत ही दुखदाई और कष्टदायी होता है। Because they have no warm clothes, क्योंकि उन लोगों के पास गर्म कपड़े नहीं होते हैं। तो एक बार फिर से समझते हैं इस पैराग्राफ को कि there are several advantages of this season. It gives us a lot of fruits and vegetables. It is good for health. We like to walk in the morning. The sunshine becomes pleasant. We like to sit in the sun for hours. But this season is very painful for the poor because they have no warm clothes. अब इसका हिंदी आप बढ़िया से समझिएगा। इस ऋतु के अनेक लाभ हैं। यह हमें बहुत फल और सब्जियां देती है। यह स्वास्थ्य के लिए क्या है? अच्छा है। हम लोग सुबह में टहलना पसंद करते हैं। धूप आनंददायक होता है। हम लोग घंटों धूप में बैठना पसंद करते हैं। लेकिन यह ऋतु गरीबों के लिए बहुत कष्टदायक है क्योंकि उन्हें गर्म कपड़े नहीं होते हैं। They have no warm clothes. Last paragraph. Thus the winter season is very useful and important season of our country. इस प्रकार शरद ऋतु हमारे देश की एक बहुत उपयोगी तथा महत्वपूर्ण ऋतु है।
It is very beneficial for the rich, यह अमीरों के लिए बहुत लाभदायक है। But it is a curse for the poor, लेकिन गरीबों के लिए क्या है? श्राप है। Thus the winter season is very useful and important season of our country. It is very beneficial for the rich but it is a curse for the poor. इस प्रकार शरद ऋतु हमारे देश की एक बहुत उपयोगी तथा महत्वपूर्ण ऋतु है। यह अमीरों के लिए बहुत लाभदायक है लेकिन गरीबों के लिए श्राप है। तो ये आपका हो गया the winter season, जाड़े की ऋतु, शरद ऋतु, जो कि एक इम्पोर्टेंट एसे है आपके एग्जाम के लिए। तो आप इस एसे को अच्छी तरह से एक कॉपी में नोट कर लीजिएगा और कोशिश कीजिएगा याद करने के लिए। और जब भी समय मिले तो अपने दोस्तों को ज़रूर शेयर कर दीजिएगा। और शाम में जो आपका ऑनलाइन टेस्ट हो रहा है वो आप ज़रूर दीजिएगा शाम सात बज के तीस मिनट पर। और जिनको भी जुड़ना है, जिनका एग्ज़ाम नज़दीक है, वो seven eight seven zero zero five eight two one three पे एक मैसेज कीजिएगा, आपको ग्रुप में ऐड कर दीजिएगा। बस छोटा सा आपको फीस जमा करना है ग्रुप ज्वाइन करने के लिए, उसके बाद आप रेगुलर टेस्ट दे सकते हैं। तो ये आपका नंबर मैंने बताया, उस पर आप मैसेज कर सकते हैं। और ऑफलाइन क्लासेस के लिए आपको near east gate of Jain college, Jain college के पूर्वी गेट के पास आपका कोचिंग है Career Expert के नाम से। न्यू बैच आपका सेकेंड ईयर जो कि आपका स्टार्ट है सुबह आठ से नौ और दस से ग्यारह फॉर एग्जाम 2023। जिनको एग्ज़ाम 2023 में देना है उनके लिए दो बैचेज स्टार्ट हैं अभी ऑफलाइन, आठ से नौ और दस से ग्यारह। आप ज्वाइन कर सकते हैं आकर के। ओके, धन्यवाद।